जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflictहिंदी। दोस्तों, यूक्रेन और रशिया का लड़ाई चल रहा है और आपको पता ही होगा कि ये जो यूक्रेन और रशिया का लड़ाई है असल में कुछ और नहीं बल्कि वेस्ट और रशिया का प्रॉक्सी है, मतलब इनडायरेक्ट लड़ाई। दोस्तों, इस लड़ाई में एक तरफ जहां पे वेस्टर्न मीडिया का कहना है कि रशिया को बड़े बड़े झटका मिल रहा है, तो वहीं पे वेस्ट की तरफ से बड़े मात्रा में नए और आधुनिक हथियार यूक्रेन को भी दिया जा रहा है। पर दोस्तों, अब लड़ाई के दरमियान रशिया की तरफ से अपने हथियार को लेकर एक ऐसा खुलासा किया गया जिसके बाद अमेरिका से शुरू करके वेस्ट इवन चाइना जैसे देश भी हैरान हो चुका है, क्योंकि रशिया की तरफ से एक ऐसे हथियार के डेवलपमेंट का दावा कर दिया गया जो जमीन में, हवा में, समुद्र में या समुद्र के नीचे लड़ाई नहीं लड़ेगा बल्कि स्पेस में लड़ाई लड़ेगा। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि वर्ल्ड का पहला Space Drone Russia तैयार कर रहा है जो कि स्पेस तक जाने का खाली क्षमता नहीं रखेगा बल्कि स्पेस में जाके वहां से लड़ाई भी लड़ सकेगा। और दोस्तों, इस ड्रोन को लेकर बताया जा रहा है कुछ और नहीं बल्कि रशिया की तरफ से डेवलप किया गया सुखोई एस सेवेंटी ओकटनिक है। आप सबको पता ही होगा कि इस ड्रोन को असल में रशिया के द्वारा स्टेल्थ कॉम्बैट ड्रोन के रूप में बनाया गया है और ये drone Russia Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft के साथ एज ए लॉयल विंगमैन के तहत इस्तेमाल करना चाहता है। फिलहाल ड्रोनों के डेवलपमेंट संपूर्ण हो चुका है और फिलहाल इसका ट्रायल को अंजाम दिया जा रहा है। तो वहीं पे दोस्तों, रशिया की तरफ से हाल ही में दावा किया गया कि ये जो ड्रोन है, मतलब ओकटनिक ड्रोन है, ये केवल मात्र आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस नहीं है बल्कि इसमें एक इंप्रूव्ड इंजन लगाने के बाद ये स्पेस तक जा सकेगा और स्पेस में जाके लड़ाई लड़ सकेगा। रशिया के एक्सपर्ट की तरफ से हाल ही में ये भी बताया गया है कि अमेरिका के द्वारा भी इसी तरीके के सिमिलर ड्रोनों के डेवलपमेंट किया जा रहा है और अमेरिका कुछ टेक्निकल कारणों की वजह से इन ड्रोनों के डेवलपमेंट को रोक के रखा है। वहीं पे एस सेवेंटी ओकटनिक को लेके रशियन एक्सपर्ट का कहना है कि इसमें फिलहाल A L thirty one turbojet engine का इस्तेमाल हो रहा है जो कि सुखोई थर्टी जैसे एयरक्राफ्टों के लिए बनाया गया इंजन है और इसके सहारे ये जो ड्रोन है ये एक हजार किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में करीबन छह हजार किलोमीटर के रेंज में ऑपरेट हो सकता है। ड्रोन में इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग से लेके रेडियो एंड अन्य टाइप के रिकॉनेसन इक्विपमेंट को लगाया गया है और ये जो ड्रोन है ये करीबन 2.8 टन के वेपन लोड मतलब हथियारों को कैरी कर सकता है। और दोस्तों, इसके साथ साथ अब इन ड्रोनों को लेकर बताया जा रहा है कि रशिया आसानी से इन ड्रोनों को एक Space Drone में कन्वर्ट कर सकता है और इसके लिए केवल मात्र इन ड्रोनों में इंजन को बदलने का आवश्यकता होगा। मतलब ड्रोनों के पास ऐसा क्षमता है, मतलब इसके पास इस तरीके के कम्युनिकेशन और कंट्रोल इक्विपमेंट है जो ड्रोन को नियर स्पेस मतलब अपर एटमॉस्फेयर में भी ऑपरेट करने में मदद कर सके। हालांकि दोस्तों, रशिया की तरफ से ये जानकारी नहीं दिया गया है कि ड्रोन में रशिया किस तरीके के इंजनों को इस्तेमाल करना चाहता है जिससे कि इसे एक Space Drone में कन्वर्ट किया जा सके। पर वहीं पे कुछ एक्सपर्टों का मानना है कि शायद ये वही इंजन हो जिसका डेवलपमेंट रशिया फिलहाल Sukhoi S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों के लिए कर रहा है। वैसे अगर देखा जाए तो रशिया के पास कई सारे ऐसे एयरक्राफ्ट है जो हाई ऑल्टीट्यूड में काफी तेज रफ्तार में ऑपरेट कर सकता है और इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजन के पास भी ऐसे कैपेबिलिटी है जो इन ड्रोनों को काफी अधिक ऑल्टीट्यूड में ऑपरेट करने में मदद करे। पर दोस्तों, उस तरीके के इंजन को अगर देखा जाए तो ये कई दशक पुराने इंजन है और इसी कारण से एक्सपर्टों का मानना है कि रशिया ऐसे इंजनों का शायद इस्तेमाल ना करे बल्कि इसके जगह में सुखोई S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों के लिए डेवलप किए जाने वाले नेक्स्ट जनरेशन के इंजनों का इस्तेमाल करे।
अब दोस्तों सवाल ये है कि अगर ऐसे ड्रोनों के पास नियर स्पेस में या फिर कह तो स्पेस में जाके उड़ान भरने का क्षमता हो तो इससे रशिया को क्या मदद मिलेगा। बेसिकली ड्रोन अगर स्पेस तक जाने में सफलता हासिल करता है तो ये वॉरफेयर में जुड़ने वाला एक नया हथियार होगा, क्योंकि फिलहाल दुनिया में ऐसे किसी भी देश के पास ऐसा कोई हथियार नहीं है जो स्पेस तक जाके लड़ाई लड़ने में सक्षम हो या फिर हथियारों के साथ स्पेस के नजदीक से उड़ान भर सके। इस तरीके के ड्रोन अगर स्पेस तक उड़ान भर सकता है तो इससे ड्रोन को दो तरीके से फायदा होगा, जिनमें सबसे पहला फायदा तो काफी अधिक ऑल्टीट्यूड में होने के कारण इंटरसेप्ट होने का डर खत्म हो जाएगा। मतलब अगर ये ड्रोन डिटेक्ट हो भी जाता है तब भी यहाँ तक एयर डिफेंस सिस्टमों के पहुंच के इसे मार गिरा पाना या फिर इंटरसेप्टर एयरक्राफ्टों के लिए यहाँ तक उड़ान भर के जाके इसका पीछा करके इसे मार गिरा पाना लगभग नामुमकिन होगा। दूसरी तरफ दोस्तों इतने हाई ऑल्टीट्यूड में ऑपरेट करने से ये ड्रोन बिना डिटेक्ट हुए दुश्मन के क्षेत्र के अंदर घुस भी सकेगा और वहां पे अपने मिशनों को अंजाम देके फिर से वापस भी आ सकेगा। वैसे अगर देखा जाए तो इतने हाई ऑल्टीट्यूड में उड़ान भर न सकने वाले एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट इससे पहले भी हो चुका है, लेकिन ज्यादातर समय ऐसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल रिकॉनेसन या फिर कहे तो सर्वेलेंस के लिए ही किया गया है। रशिया के ओकटनिक ड्रोन अगर स्पेस तक पहुंच सकता है तो ये पहला ऐसा हथियारों से लैस एयरक्राफ्ट होगा जो इतने ऊंचाई में जा सकेगा और वो भी बिना इंसान के। पर दोस्तों इसके लिए रशिया के सामने दो तीन तरीके के और भी चैलेंजेस है, जैसे कि इतने ऊंचाई में जाने के बाद इन ड्रोनों को मिशनों को अंजाम देने के लिए कम से कम नीचे आना पड़ेगा, क्योंकि स्पेस में लड़ाई लड़ने के लिए शायद इन ड्रोनों के सामने कोई दुश्मन ना हो, क्योंकि अब तक स्पेस में लड़ाई लड़ सकने वाले कोई भी हथियार अन्य देश के तरफ से डेवलप नहीं किया गया है। मतलब ग्राउंड स्ट्राइक को अंजाम देने के लिए इन एयरक्राफ्टों को फिर से लो ऑल्टीट्यूड में आना पड़ेगा और इस दरमियान इन ड्रोनों को डिटेक्ट कर पाना या मार गिरा पाना थोड़ा आसान होगा। जबकि दूसरी तरफ दोस्तों इतने हाई ऑल्टीट्यूड में ड्रोनों को कंट्रोल करने के लिए भी रशिया को कई तरीके के चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। जबकि दोस्तों इतने हाई ऑल्टीट्यूड में जाने के बाद ड्रोनों के सामने और एक बड़ा चैलेंज ये होगा कि अगर ये लंबे दूरी तक जाके मिशन को अंजाम नहीं देता है तो इसके लिए इतने ऑल्टीट्यूड तक जाना कोई फायदेमंद नहीं होगा। फिलहाल दोस्तों ओकटनिक को दुनिया का पहला Space Drone में कन्वर्ट करने को लेकर रशिया की तरफ से काम तो किया जा रहा है, लेकिन देखा यह जा रहा है कि रशिया इस काम को कितना जल्दी अंजाम दे सके। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो दुनिया में फिलहाल इसके अलावा ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट नहीं है जिसे लेके आप ये कह सके कि ये दूसरा Space Drone बन सकता है। और दोस्तों इसी कारण अब अमेरिका से लेके यूरोप के देश, इवन चाइना जैसे देशों के लिए भी ओकटनिक केवल मात्र एक चैलेंज नहीं है बल्कि एक एग्जाम्पल भी है। और शायद इस एग्जाम्पल को देखते हुए अब कई सारे देश सिमिलर इसी तरीके के हथियारों के डेवलपमेंट के प्रोसेस के तहत आगे आए। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।